आपको हमारी वीडियोस कैसी लगते हैं और साथ साथ क्रिकेट से जुड़ी हुई सभी जानकारी के लिए आप से कंदर ची की डिटेल्स हमने शेयर की हैं इनसे आपको अटाक कर सकते हैं और साथ साथ दिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका नंबर भी दिया गया है तो चेले माच नुमर 32 की ये माच होगा 20 एप्रिल 2020 का बुदभार का दिन रहेगा शाम के समय का ये माच रहेगा डेली कैपिटल्स वर्सिस पंजाब किंग्स के बीच में ये माच होगा डेली कैपिटल्स की पहले बात करेंगे अगर इस माच के इस टीम की बात करें डेली कैपिटल्स की जिसके कप्तान है रिशब पंथ अगर इनकी बात करके चलें तो इनका performance जो है काफी हर तक अच्छा रहने की संभावना बन रही है महीं पर रिशब पंथ की अगर बात करें तो start-up बहुत अच्छा लेंगे ग्राफ मिंटेंड करते हुए आगे पढ़ेंगे और no doubt performance भी ही अपना बहुत बहतरीन देने का प्रयास करेंगे वहीं पर देली कैपिटल्स की बात करके चलें overall टीम की तो देली कैपिटल्स का जो performance रहेगा बहुत अच्छा रहेगा स्टार्ट अच्छा लेंगे मगर दस वे ओवर के बाद से जो है इनके performance में गिरावाट सकती है पहले दस ओवर में जो है इनके दो से तीन विकेट भी गिर सकते हैं जिसकी वजा से score बनाने में इनको थोड़ी दिकत आएगी ही आएगी इसके अलावा लास्ट की पांच ओवर जो रहेंगे बहुत अच्छे रहेंगे अगर ये सेकंट इनिंग में बैटिंग करते हैं तो इनका बैटिंग का जो परफॉर्मेंस रहेगा पांच वे लास्ट फाइव ओवर्स का बहुत ही बहतली नजर आएगा वही पे अगर हम पंजाब किंग्स की बात करके चलें तो पंजाब किंग्स जो है जिसकी कप्तान मयंग अगरवाल है इनकी डेट ओफ बर्थ की बात करके चलें तो 16 फर्वरी 1991 इनकी डेट ओफ बर्थ है टोटल देख करके चलें तो दो है इनका डेस्टिनी नमबर वही प तो बहुत खासन का प्रफॉर्मेंस नहीं कह सकते हैं, हाला कि देखा जाए, तो प्रयास अती तरफ से बहुत भीतरीन करेंगे, मगर बहुत अच्छा हैं का प्रदर्शन नहीं नज़राएगा इस मैश के दुरान, अगर हम पंजाब किंग्स की अल ओबर बात करके चलें, पंजाब किंग्स मैच से आउट हो सकती है, मैच नहीं जीत पाएगी, मगर पांच प्रयोवर के बाद कि अपना प्रदर्शन उठाने का प्रयास करेंगे, ग्राफ मिंटेन करने का प्रयास करेंगे, और काफी बहतरीन प्रदर्शन दिखाएगे, दोनों ही टीम्स को कमपारसन करते हुए चलें, तो पंजाब किंग्स का खेलना मुश्किल होगा जरूर, बगर पीछे नहीं हटेंगे डेली कैपिटल्स को बीट करने से, इसके लाबा अगर बात करें कौन सी टीम पहले बैटिंग करेगी, तो जादा से जादा जादा जो चांसे लग रहे हैं पंजाब किंग्स के पहले बाटिंग करने के चांसे बन रहे हैं, और टॉस जो है, डेली कैपिटल्स में कहूंगी टॉस जीत सकती है, वहीं पे अगर हम बात करें मैच नुमर 32 के जीतने के, तो कुछ न कुछ करिश्मा ऐसा हो सकता है, बिल्कुल जो डेली कैपिटल्स को हरा करके पंजाब किंग्स जीत सकती है, तो मैच नुमर 32 में कहूंगी पंजाब किंग्स जीतने के चांसे बन रहे हैं, अलाकि टेडा मेडा परफॉर्मेंस रहे का जरूर, अगर फिर भी पंजाब किंग्स जीत सकती है, अगर हारेगी तो बहुत मार्जिन से नहीं हारेगे, सेकेंड इनिंग्स में डेली कापिटल्स की जो बाटिंग होगी, उसकी वज़ा से हार सकते हैं, मगर फिर भी मैं स्टिल पंजाब किंग्स के साथ रहूँगी, माशा मर्बद तो ये तो हुई आज के मैच की बाद, वही पे आप सभी को मैं कहना चाहूँगी, कि अगर आप प्रिकेट से जुड़े हुई कोई भी जानकारी देना चाहते हैं, फिलाल के लिए आप सभी दर्शुकों से लूँगी इजाज़त, मगर इजाज़त लेने से पहले आप सभी दर्शुकों को कहना चाहूँगी, कमेंट बॉक्स में बहुत सारे लोग हर एक तरहां की कमेंट करते हैं, बहुत सरहानी हैं भी होते हैं, मगर मैं आपको फिर भी एक बार ये कहना चाह रही हूँ, कि अगर आप अपना पैसा मैच के उपर, सटे के उपर लगाते हैं, तो ये आपका खुद का रिस्क होगा, हमारा रिस्क बिल्कुल नहीं है, इस चीज़ को तिहान में रखते हुए चलिएगा, क्योंकि हम इस तरहा होती है, कि आप हमारी वीडियो को देखते हैं, मगर हम जो ये वीडियो लेकर के आते हैं, केवले एक इंट्रेइन्मेंट के परपस से लेकर आते हैं, ना कि आपको पैसा जुतवाने के लिए, या हरवाने के लिए, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखते हुए अपना हमारी वीडियो या हमारा यूट्यूब चानल जो है, इस चीज़ का जिम्मिदाद विल्कुल भी नहीं है, तो फिलाल के लिए मुझे दीज़ इजाज़त, लाइक, कमेंट, शेयर, फॉलो, सब्सक्राइब करना ना भूले, जोती से जड़ा हुआ गया, क्रिकेट से हुए हुए, सभी जानकारी के लिए, आश्रोजा करेश्मा कॉष्ण, नमस्कार, जै श्री रावे